बच्यों को चलना से खाने की सेरीस का यह शेकिंड पार टैया फ़स्ट फीडियो मा आपने जाना था बच्चों की वोक्टिंग से रुटेंट इन डिफेंड मैल स्टों और कुस मैक्स लेबल इनफोमिशन इस फीडियो में आप जाने के दस इंट्रेस्टिंग वॉकिंग जिसा बच्चे को जल्ली से चलना शुरू करा सकते हैं यह शुरू करते हैं प्लास्टिक का या बिना शाप कॉर्णा वाला लकडी के टेबल स्टूल या फिर सोफा बच्चों के खड़ा और के खेलने के लिए स्टेंडिंग स्टेशन में कंवर्ट कर दीजिए जो भी बच्चे को पसंद दो उसके फिर टॉइस वगरा या फिर पेस्ट कर दीजिए आप डबल टेप का भी यूज कर सकते हैं इसके लिए बच्चा बार-बार खड़ा होके खेलेगा उसको पैरों को मजबूती मिले कि इसको बड़ा मज़ा आता है इन सब चीजों में हमने काईरा के लिए किया वीडियो में देख सकते हैं काईरा खड़ी हो रही है उसने एक लोनों को पकड़ा उनको इधर उधर वो स्क्रॉल कर रही है चेक कर रही है प्लेडेटी इसमें बच्चे को बाहर खेलने के लिए करती है बच्चे को कहीं बाहर ले जा गहीं पार ग्राउंड कलब हम काईरा को मंदीर में ले जाते ते पास के जहां काफी सारे बच्च vibes अच्छ थे-थे-चल ना सब्सक्राउं कि द्यारा उनकि पीछे बहुत जल्दी करना इस इस नौन की बागड करना भी देख रेंधर जर तढिसे ऊहीं पर लेकर जाओ जहुं जो देखो मिलते हैं कैसे क्यारा को इसugo को हिलाना की कोशिश कर रही है। मज़ा रहा है उस तरहब हैं। इसWhen समवान सब्चे कोईиноप्ग meth है इसी तरह का कारारहे भी हर समस्कारपकर इन भूस समटनी है तो यह भी ब्रह szczेच सफ्कुर्पन। इसे वो जल्दी से चलना भी सीख रही थी और उसको मज़ा भी आप पूर्थ गेम है दोनों हाथों में लड्डू, इसको टू ओवर्ट्स गेम भी बोलते हैं, अक्सर बच्छा एक हाथ से सपोर्ट लेका एक हाथ से खेलना चाहता है, तो हम क्या करते हैं इसमें, दोनों ही ह क्लिफ मिल्ट हो की बच्चे की, लेक्स मजबूत होंगे, बच्चे को बहुत मजा आता है कि उसके दोनों हाथों महीं कोई ना को चीज है, कोई उठा के दे रहा है, फिर वो सोचता है कि मैं किसी चीज को सहारा क्यों लूग, क्यो ना मैं खुदी घड़ा हूँ, इधर सब्सक्राइब करना चाहेगा इदर उदर हिलेंगे तो बच्चे को बहुत मज़ा आता है पैरा उनको पकड़के खड़ी होती थी उनको हिला थी कार को इतना मज़ाता था कि वह बार-बार उसको करना जाती थी बस हम उसको बैलाने के लिए पीछे सपोर्ट के लिए खड़े रहते थे पर उसको टच नहीं करते थे कार एक अधबारी गिरी होगी नहीं तो उनको पकड़के खड़ी रहती थी उनको हिलाती रहती थी इसको इतना मज़ा था था इसको मन करता था कि मैं सोओं भी ना बस खेलती ही रहूं का हैंड्स आइ सब्सक्राइब कर सकते हैं इसके बजाए आप म्यूजिक की कोई और चीज लगा सकते हैं बार बार कायरा खड़ी होती थी देखो उसका बंप कैसा हेल रहा है जड़ा आता इसमें इससे कायरा का म्यूजिक के लिए भी लगाव बढ़ने लगा उसको अगर हम मोबाइल में स सब्सक्राइब करने की कोशिच करेगा इसमें बहुत ही फन होता है और बच्चे को सीखने को मिलता है अलगलग सर्फिस पर चलना सीखता है कैसे बैट पर चड़ने की कोशिच कर रही है बस उसको थोड़ा एंकरेज करने की जरूत है इस गेम में बच्चों को चकराते वे बच्चते वे खिलोनों से या और भी इसी तरीके के हड़ल साब लगा सकते हैं बच्चों को हाता है कि हाँ मेरे को कुछ करने को मिल रहा है मैं कुछ नेक्स्ट लेवल पर पहुंच रहा हूं आप और भी तरह के लगा सकते हैं जैसे की बैलूंस बड़ी बाल्स बच्चों से जब बच्च के चलता चलेगा ऐसा लगेगा जैसे स्नेकिंग करता हुए कोई गाड़ी ज पहुंचता जा रहा है बस सेफ्टी का जरूर दिहान रखें आप देख सकते हैं चार तरफ कैसे हमने फोर्मशीट लगा के काई रहे के सेफ्टी के नाइंथ गेम है टोवल सपोर्ट एक बड़ा टोवल को फोल्ड कर दीजे और उसको बच्चे के चार तरफ लपेट दीज थोड़ा बहुत थकने लगे तो उसको रेट्स दीजे पर उसको चलाते रही है टैंथ गेम है ट्रेजर हंट बच्चे के टोई या चोटी मोटी फेवरेट अबजेक्स जिबार का पेस्ट कर दीजे आप उनको हैंग कर सकते हैं किसी थेट से या टेप से बस उनको थोड़ा लूज लगाई है close to eye level मतलब बच्चा जब खड़ा हो तो उसका हाथ जा सके महादर easy to catch होना चाहिए बच्चा खड़ा होएगा उनको देखके उसका मन करेगा लल्चाएगा कि क्यो ना मैं उनको catch कर लूप कर लूप धूंडू तो वह चलकर उठकर उन तक पहुंचेगा उनसे खेलेगा और एक bonus गेम है feet on feet बच्चे को अपने दोनों पैरों के पंजों पर खड़ा कीजिए आपकी तरफ एस करावा बच्चे ने और पीछे की तरफ चलिए दीरे दीरे चलिए इससे बच्चा आपके कदम से कदम मिला कर चलना सीखेगा यह आपके बच्चे को च आपके लिए एक और bonus गेम है cycle यह बैट पर लिटाके बच्चों को cycle यह कराए जैसे जिम में हम लोग करा करते इसे बच्चों को strength मिलेगी गेम भी हो जाएगा बच्चे का बच्चे की stretching भी होगे बच्चों को पता भी नहीं चलेगा कब खेल-खेल में चलना भी शीख जाएगा झेल